हम क्या निकालना सीख रहे हैं हम सीख रहे हैं टोटल इंकम निकालना सर हम टोटल इंकम निकालना सीख रहे हैं अभी मैं किसी के कमेंट वगेरा को ध्यान नहीं दे रहा फिलहाल चलो देख लेते हैं जिसका भी कोई भी कमेंट होगा मैं definitely देखूँगा अभी पहले सीख लेते हैं सभी बच्चे जो हैं और बच्चों से बोलूँगा जितने भी बच्चे अभी जोईन हो रखे हैं चाहे 50 बच्चे हो 60 बच्चे हो जो भी बच्चे live class में देख रहे हो वो सभी बच्चों से मैं कहूँगा कुछ बच्चे offline देखते हैं तो जो live है ना तो पूरा session खतम करिए जिस चीज को आप start करते है ना आप उस चीज को पूरा खतम करिए बीच में देखके फिर चले जाएंगे तो आपको benefit नहीं मिलेगा फिर बाद में भी आपको मजा नहीं आएगा देखने में ठीक है ना और मैंने कहा income tax ऐसा नहीं है कि आप पढ़ रहे हो आप कुछ किसी भी field में हो आप चाहे आगे graduation से related काम कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो काम आएगा यह subject तो सर यह ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके बीकॉम से related paper के बाद है मैंने start क्या किया था चलिए come to the point आते हम total income निकालना सीख रहे हैं सर total income निकालते समय पे tension यह था कि हमें देखना परता था कि ROR के लिए कौन सा होगा NOR के लिए कौन सा होगा और NR के लिए कौन सा होगा सर मैं simply बात कहूँ ना income को अगर मैं determine करूँ तो income जो है ना वो दो तरीके के income हो सकते हैं बस simple सी बात करता हूँ बहुत साधारन शब्दों में सर दो income हो सकते हैं या तो income Indian होगा या income foreigner होगा foreign income जिसे बोलते हैं income इंडिया का होगा या income foreign का होगा सर इंडिया का income किसे बोल रहे हो foreign का income किसे बोल रहे हो अगर आप इंडिया में इसे पैसे कमाओगे इंडिया के जमीन पेसे तो वह इंडियानी इंकम है भाई आप कहां पर इसे collect कर रहे हो foreign का मतलब आपने earn कहां किया outside India और सर receive भी आपने किया outside इंडिया तो उसको बोलते हैं हम foreign income यानि सब कुछ बहार ही है कमाया भी आपने बहार और receive भी कहां किया आपने उसे foreign income बोलते हैं अगर कमाया बहार और अगर इंडिया में receive कर लिया तो उसे Indian income की तरीके से ही treat किया जाएगा समझे बात हम तो foreign income अगर आपको समझ गया बाकी बचा हुआ सारा Indian income है सिंपल सी बात है दो यी तो income है या तो इंडिया की income है या फॉरण का तो अगर आपने कमाया बहार receive ए य का मतलब सर यह foreign income है कमाया बहार यी इंडिया में तो इसका मतलब वो कौन सा income है इंडीया इंकम इंडीया इंकम सब आपका status whatever हो आपके लिए taxable होगा लेकिन foreign income स्रिफ एक क्यों ही taxable करता है और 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 बाकी को taxable नहीं करता है इतनी छोटी सी बात आपको ध्यान रखना है ठीक है ना इसके साथ साथ कुछ एक income exempted वाले वो ध्यान रखने income exempted कौन से agriculture income जो भारत की जमीन पर होगा उसे बोलेंगे ठीक है पास्ट अंटेक्स इंकम पास जो पुराने हमारे income जो अंटेक्स है इसके साथ साथ और कौन सा था सार agriculture income बोल दिया पास अंटेक्स या फिर आपका gift हो relative से gift marriage location पे हो तो यह कुछ एक income है जो कि हमारा exempt था employee से जो कि मैंने इस चार्ट में बताया सर याद रखने का तरीका क्या है या तो income इंडियन होगा या तो foreign होगा इंडियन होगा tension नहीं है सबके लिए taxable foreign होगा तो सर्फ आरवार के लिए taxable अब सर कुश्चन घुमा घुमा के बोलेगा कि यह इंडियन income है नहीं बोलेगा कि SBI के अंदर interest Paris में receive किया Mr.Ram ने तो भाईया आप tension नहीं लेना अगर इंडिया के जमीन पे कमाया गया तो उसी तरीके से ऐसे भी बोल सकता है कि इंडियन government ने bond issue किया और एक outsider ने जो कभी इंडिया आया ही नहीं उस ने उस bond को खरीद लिया bond क्या होता है नौर्मली पैसे जमाव मां करते हैं FD टाइप कमांद जो तो उसको हर साल ब्याज दिया जा रहा है तो सर इसू जो किया वो तो इंडियन government नहीं किया तो इंकम तो अल्टिमेटली इंडियन हो गया तो आपको question mark है ही नहीं के भाई कोई जोन रिसीब कर रहा हो या फिर जोनी रिसीब कर रहा हो या राम रिसीब कर रहा हो कोई फरक ही नहीं पड़ता क्योंकि वो हो गया इंडियन इंकम ठीक है इसी से related मैंने आपके लिए जो चार्ट था ये चार्ट पूरा था और इस चार्ट को हमने समझ लिया था पूरा अच्छे से ठीक है आज का एजिंडा क्या है सर सर्फ और सर्फ आपके साथ question practice करने क्योंकि हमने basic concept तो समझ ही लिया है सर्फ और सर्फ क्या practice करेंगे हम question उस question को practice करने से पहले कुछ और मैं एक concept बता देना चाहता हूँ जो कि कई बार examiner पूछ लेता है चलिए वो देख लेते हैं अभी वैसे ये chapter है पूरा लेकिन अभी आपको सिखाया नहीं जाएगा बाद में पूरा chapter करा हूँगा तो इसके पूरे rule and regulation के साथ बात करूँगा बस एक होता है set of chapter वैसे है set of and carry forward लेकिन एक concept समझना पड़ेगा सर आपको के set of का मतलब क्या होता है जो हमारा government है ना अगर मैं government की बात करूँ तो आप simple सी बात समझ लेना text department जिनका काम text department का है text department पता ही क्या क केता है किसी भी person से कहता है भईया आपकी total income पे हम tax लेंगे ऐसा नहीं कि आप job कर रहे हो तो सरिफ job वाले income पे ही tax लेंगे हम आपकी सारी income पे tax लेंगे सिरफ salary पे नहीं किराये पे नहीं capital गें पे PGBP पर नहीं, other source पर नहीं, सारी income पर, तो भईया, इसकी सारी income की बात करें, तो जैसे मैंने गिनवा दिया आपको, क्या बात कर रहा है है, salary पर भी taxable, क्या बात कर रहा है है, house property पर भी taxable, क्या बात कर रहा है है, capital gain पर भी taxable, मैं short form में लिख रहा हूँ, और other source पर भी, इस पर जैसे कोई भी income हो, इन सभी income को जोड़ के जो total income होगा, सरकार उस पर आपसे tax मानती है, after deduction, और जो भी आगे हम देखेंगे, setup का मतलब क्या है, कई बार ऐसा हो सकता है, किसी person का, कि house property से उसका loss हो, जैसे मान लेते हैं कि 5000, यहाँ पे 2000 का loss है, यहाँ पे 20,000 का profit है, यहाँ पे 6000 का profit है, यहाँ पे 4000 रुपे के income है, तो income जब calculate करेंगे न, तो हमें total income का मतलब होता है, सारे income को तो लेके चलेंगे, साथ के साथ, अगर ऐसा कोई जगह है, जहां से हमें loss होगे, तो सरकार बोलता है भी या फिर उससे minus कर, लेकिन इसके भी rule है, जो rule हम इस पूरे chapter में पढ़ेंगे, अभी rule में समझा नहीं सक हो सकता है, कुछ rule है, setup का मतलब क्या है, जैसे कि अभी मैं फिलाल बता हूँ न, 5000 और 20, 25,000 और 6, 25 और 4, 39 और 6, 35, 35 में से 2 minus कर दोगे तो, तो 33,000 पे आपका taxable income हो जाएगा, कोई बच्चा ये न पूछे के सर 33,000 तो taxable ही नहीं होता, मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ ठीक है न, तो 33,000 पे taxable है, इसका मतलब जो बीच में minus होता है न, वो minus करना allowed है, लेकिन ये minus कहां और कब इसके भी rules हैं, ऐसा नहीं के कहीं भी minus कर देंगे, तो अभी इस chapter में तो पूछेगा ही नहीं आपसे, ऐसा complication करेगा ही नहीं वो, जो भी हम question करेंगे, वो आने वाल चप्टर में setup and carry forward में पढ़ेंगे, ठीक है, ठीक है, चलिए, तो हम question start करें क्या, सीधा सीधा question उठाते हैं, और ज्यादा question कुछ questions आप करोगे, कुछ questions मैं कर दूँगा, और जल्दी जल्दी खतम कर देंगे, ज्यादा निए 15-20 question है, I think first question मैंने आपको दिया था, अब आते हैं हम second ये वाला कर लिया था क्या, आप बताएए, आप बताते जाएएगा, ये कर लिया था न, fourth करा था, नहीं करा, छोटा सा question था, नहीं करा होगा शायद, लेकिन अब फटा-फट से देख लेते हैं, कोई question रहेगा ने, आपको भ हैं, answer है, तो इसका मतलब ये नहीं कि देख लेना है, कुछ बच्चे, पता है practice ना बहुत जरूरी है, कुछ बच्चे सोचते answer तो ही है, question पढ़ा और एक बार मन के अंदर बोला कि इसका ये होगा, फिर check कर लिया, फिर question पढ़ा, फिर मन के अंदर सोचा ये होगा, चेक कर कर लिया, इसे practice नहीं बोलते हैं, फिर exam के अंदर वो मन काम नहीं आता फिर आपका, सिर्फ question नहीं question दिखता है आपको, ज्यान रखना हो, इसलिए मैं कहूंगा, सभी बच्चों से कि आप practice जरूर करें, और लिख के practice करें, ठीक है ना, तो चलिए, आपका बोल, इसमें क्या पूछा गया है sir question में, question में कहता है कि X non-resident है, non-resident मतलब NR, यानि जो ये income हमें बताना है, यहाँ पे वो बताना है simply NR के लिए, यानि हमारे ये NR है, मैं थोड़ा सा time बचा रहा हूँ, अपना question दुबारा लिखनी रहा, format, format जो book के अंदर follow किया जा रहे हैं, ठीक है न, तो format बताने के मेरे हिसाब से है नहीं, बाकि, NR है, NR के लिए क्या taxable होगा, नहीं होगा, सारे rule mind में ध्यान रखना, कहता है ये royalty received by him outside India, from the government of India, भाई, government of India से royalty मिला है, अब simple सी बात है, government of India से अगर royalty मिल दिया है, तो income तो इंडिया की है, अब आपका status whatever हो, मुझे आगे जादा पढ़ने की जुरत भी नहीं है, taxable होगा ये नहीं होगा, बिलकुल होगा taxable, ठीक है न, क्योंकि ये इंडिया के income है, कुछ बच्चे पूचें का सर कैसे का, क्योंकि Indian government royalty दे रहा है, तो Indian government इंडिया में से ही royalty दे रहा हुआ, तो इस कंपनी है, advice हम कहीं भी दे, phone call आ जाएगा, USM advice दे, लेकिन इंडिया पे तो, है तो इंडिया के अंदर न, income इंडिया से ही कमाया जा रहा है, तो ये भी taxable हो जाएगा, sir, कितने रुपे taxable हो जाएगा, 234, income from business in India, income from business in India, receive outside India, क्या फरक पड़ता है, इंडिया में मैंने बोला न, अगर आप इंडिया का income माना गया, तो आपका status matter ही नहीं करता, sir, status whatever हो, taxable हो, ये आपका हो जाएगा, total जो भी कर लेंगे, फटा-फट से, 34,000, 2,34,000, 3,36,000, अब देखिए, इसमें भी किसी का doubt हो सकता है, तो मैं एक-एक मिनट का time लूँगा, जिसका doubt हो, मन में कोई संका हो, आप पूछ सकते हैं, जिसका doubt हो, sir, question show नहीं हो रहा, थोड़ा नीचे, ओके, मेरे पास हो रहा है, वैसे show, मैं थोड़ा नीचे कर देता हूँ, इसको, ये लेजिए, किसी का doubt हो, वैसे doubt table कुछ है नहीं, हाँ, बिलकुल ये chapter मेरी तो पूरी कोशिस से खतम हो जाएगी, क्योंकि question ही practice करने हैं, बस, second और third point, second में कहता है technical fee, technical fee क्या होता है, आपने online कोई advertisement या किसी चीज़ की service दिया है, और technical fee Indian company है, तो sir, Indian company की परिवासा वो होती है, कि अगर कोई भारत के अंदर, भारत के अंदर की बात करें, अगर कोई company है, तो उसे बोलेंगे, Indian company, और आपने service दिया मान लेते हैं, question में क्या कहता है, आपने advice जर्मनी में दिया, तो भाई बाहर दिया, लेकिन पैसे ultimately तो यहीं से कमाई हुई है, भारत की जमीन से ही कमाई हुई, आप जर्मनी में रह रहे होते हैं, और जर्मनी में service देते हैं, तो foreign income बोलते हैं, वहाँ प आपका, तो सबके लिए, sir, taxable हो जाएगा, बहुत simple सी बात है, कहना, sir, Germany में company है, sir, 3 और 9, 9 तो है भी नहीं, यहाँ पर, अभी और भी question देखते हैं, मैंने देख लिया है, आपके doubt अगर clear नहीं हो, तो last तक मैं आपके doubt clear करके जाऊँ है, ठीक है ना, तो और भी question देखते हैं, चलिए, करkerाहा है, जाएट करके जएब 5. झाल साथ Украї utilizzए, खाब आपके, झाल सही यहाँ है, है साथ हैं, ऊड्किए, यहाँ झाल साथ हैशब करेंई ज़रीए, are you बनाएछिए, झाल कर और रहेँ हैं, झाल साथ हैं, झाल कर्त पके, हूँआ हैं, झाल कर्वाब 5. झाल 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 ठीक है next question पर देखते है ध्यान दीजे ध्यान दीजे बोट पर वो थोड़ा सा बैटरी डाउन हो गया था माइक का इसलिए ध्यान देना यहाँ पर कहता है Mr. Akbar who is a citizen of Iran सर यहाँ का person नहीं है receive education in India यह इंडिया के अंदर education लेने आया 1st May 2015 to June 2020 he went to Iran to June 2020 यानि सर यह कब आया इंडिया में पहली बार एक पांच दो हजार पंदरा और पूरे टाइम इंडिया में था एक छे दो हजार बीस तक इंडिया में ही था और दो ही वेंट टू इरान दो जून को चला गया यह यानि दो छे दो हजार पीस में चला गया इसका मतलब दो जून को गया देखो examiner कैसे confuse करने की कोसिस कर रहा है दो जून को गया लेकिन जिस दिन गया भाई उस दिन भी तो इंडिया में ही है तो यह मान के चलो दो जून को गया है सेप्टेमबर दो हजार बीस तक फ्रॉम फॉस सेप्टेमबर भई दो जून को चला गया अब तुम वहां पर इरान में अब उसने फॉस सेप्टेमबर से क्या करा वहीं काम कर दिया इस्टाट ही वर्किंग सेप्टेमबर ही अगें कम इंडिया 15 दिसंबर वापसी ये 15 दिसंबर को आया 2020 में वापसी आ गया ये एक बार गया फिर वापसी आया फिर से क्या कहता है दिसंबर एंड वेंट इरान फिर 25 जनवरी को चला गया ये 25 जनवरी 2021 में फिर चला गया ये इस इंकम उसने पूरा इंकम जो कमाया है ना duration में यह income कमाया है कुछ salary कुछ dividend receive Indian company interest bank deposit तो सार अगर हमसे तीनों के लिए पूचता तो कुछ सोचना नहीं था अब सबसे पहले हमें decide करना होगा कि जो यह Mr. Akbar है इसका residential status किया है इसका residential status देखने के लिए हम सबसे पहले एक काम करते हैं simply current year को define कर देते हैं ध्यान दीजे current year का scenario या current year का date में define करूँ तो हमारा 20 21 है his income 21 तो एक चार 2020 और खतम होगा 31 2021 तो पहले तो हम current year का जो भी scenario बन रहा है उसे निकालते हैं सर तर current year का क्या scenario बन रहा है सबसे पहले चेक करेंगे कि एपरेल में कहां है यह एपरेल में इंडिया में यह मई में भी इंडिया में है यानि दो जून तक दो जून दो छे 2020 तक इंडिया में है यानि यह वाला जो एरिया है वो सारा का सारा एरिया इंडिया का है यानि मैं count करूँ इस एरिये के अंदर तो सर एपरेल के अंदर तो वो रह जाता है 30 दिन में के अंदर हो जाता है वो 31 और जून में हो जाता है इस साइट तो सर उसने जो days complete किया 63 अब देखते हैं आगे क्या कहता यह सर आगे की कहानी में कहता है यह जब गया तो फिर वापसी आया 15 बारा यानि सर कुछ 15 बारा 15 बारा दो हजार बीस को वापसी आया इसका मतलब सर यह जो duration है बीच वाला वो इंडिया में है ही नहीं तो इसको count इनी करो December में आया और फिर जनृवरी में चला गया 25 जनृवरी को तो सर December में 15 तारिक को आया तो December के महीने में कितने दिन रहा 17 कैसे 17 दिन आप 15 को भी count करोगे और 31 का December होता है 30 का होता December कहां पढ़ाई कर रहे हैं कह रहे हैं 30 का होता December तो 17 दिन December के हैं अब January में भी वो 25 को छोड़ के जा रहा है तो Sir मैं Jan की बात करूँ न तो Jan में भी वो 25 को छोड़ के जा रहा है तो 25 दिन ही है इसके बाद चला गया तो इसके बाद कहां गया नहीं गया पता ने 17 और 25 की मैं बात करूँ कितने दिन तो Sir वैसे यहां पे देखा जाए तो 63 और 42 पहला जो condition है न 182 डेज वाला तो नहीं कर रहा अब हम 60 डेज वाला चेक करेंगे लेकिन 60 डेज वाला चेक करने से पहले आपको एक बात ध्यान देना होगा कहीं यह तीनों तो नहीं है exception वाला तो यह तीनों भी नहीं आउटसाइड इंडिया employment के लिए है ना Indian origin है ना crew member तो Sir इसके दूसरा condition apply हो सकता है उसमें कहता है 60 दिन current year में 60 days during the current year तो यह तो Sir है पिछले चार सालों में सर इससे पीछे की चार सालों की बात करूँ ना तो इससे पीछे तो लगातार वो भारत में ही है 2015 में भी भारत में है 2016 में भी भारत में 17 में भी भारत में 18 में भी भारत में 19 में भी भारत में 20 तो start हो गया क्या आप measure कर सकते हो क्या पिछले होगा यह यानि सर और ली देखा जाए 365 लेकिन मैं यह आपको सिर्फ बताने के लिए कर रहा हूं एक्जाम में आपको एक्जेक्ट डेट लिखना है कि सर यहां से यहां तक 365 दिन कंप्लीट कर रहा है और इसलिए यह रेजिडेंट अभी तो हो गया और अब तो आपका उसने कहा है कंडिशन में 10 में से कोई भी दो साल तो जरूरी यह दस साल रहो अगर आप तीन साल में दो बाल कर दो के तब भी माना जाएगा और रहा बाद 730 दिन तो 730 दिन भी कर रहा है दो साल में हो जाएगा इसका लगवग लगवग 700 से प्लस तो यानि इस के इंकम को आरो आर के हिसाब से डिटर्माइन करना है तो मैं यहाँ पर सिंप्ली यहीं करके दिखा देता हूं सबसे पहले सैलरी रिसीव इन इरान वही आरो आ रहे तो आएगा डिविडेंट रिसीव यह भी आएगा इसके बाद इंटरस बैंक कहीं से भी आएगा भाई एग्जम्टिड भी होता है लेकिन अभी इससे एग्जम्शन की बात नहीं करेंगे तो जो भी आ रहा है 92, 93 जो भी आजाता है वटेवर आपका यह कैलकुलेशन बताइए किसी को कोई डाउट वो आगे डिडेक्शन में करेंगे हम ठीक है न डिडेक्शन मिलता है 80, T, T, A के अकॉर्डिक वो बात में देखेंगे है बताइए कोई डाउट सर वन वाला क्यों? स्टेटस आरो आर है और आरो आर में आपकी इंकम कोई सी भी हो टेक्सिबल तो होगा ही होगा पॉइंट नमबर वन सैलरी रिसीव इरान में कर रहा है लेकिन मैंने क्या कहा अगर आप कहोगे सैलरी रिसीव इरान में हो रहा है जौब भी इरान में कर रहा है तो इसका मतलब सर ये तो फॉरन इंकम हो गया और आप मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि सर जो foreign income होता है ना उस income पे तो ROR तो text देगा ही देगा चाहे कुछ भी हो तो आप कह रहे हो सर ये तो है foreign income क्योंकि बाहरी receive है बाहरी सब कुछ हो रहा है लेकिन इसका status क्योंकि ROR है इसलिए मैंने बोला इसको text देना पड़ेगा समझे बात आप ठीक है चलिए एक और कुछन देखते है ये करवा दिया six okay seven नहीं गड़ा है तो देखो फटा-फट से होते जा रहे कुछन और क्या कर सकते हैं हुआ हुआ है